स्वाद के लिए जहाद जगा नहीं होती है वहाँ पर लालच की भी जगा नहीं होती है जहाँ स्वाद और लालच दोनों का जगा नहीं है वहाँ पर जूट, छल, कपड और दोगा का भी जगा नहीं है वहाँ पर किसी प्रकार की अन्याय का बिलकुल जगा नहीं होती है, गुंजाइश नहीं होती है, जिस विक्ति के मन में निस्वाद है और दूसरों के भला करने का अवधारी गुण हैं, ऐसे विक्ति के हरुदे में कभी किसी के लिए अन्याय करने का, किसी को घाक करने का, न या पिर रिश्वत का लालज भी देखर उन्हें मनाने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोग कभी किसी के दबाओं में नहीं आते हैं। कभी किसी के प्रॉलोबन में नहीं गिरते हैं। वेतर विल्कुल अपने मन की खराई से और जीवन की सिदाई के साथ में चलते हैं। निस्वाद मन के साथ, हिमत के साथ, धायरी के साथ और दोसरों की मदद करने, उनका भला करने, ऐसा अधारी गुन पर मिश्वर हमारे बीतर भी बढ़ने के लिए, पवितर आत्मा का बिश्यक इस कारण से हमारी उपर लियाने के लिए, हम सबंगो चुणने के लिए करेंगे, पवितर आत्मा का बिश्यक से हम सबंगो भरता हुआ, ग्यान में, समझ में, और आपके वच्णों की रहां में परभुजी हमें खड़ा करते हुए, सिदाय के साथ में चलाने के लिए इच्छा को रखते हुए, हम सबंगो निरूंट पर पर विश्यक इप और आपकी कारों को आकर शिक करते हैं हमारे हर वचार और अवर्चार की और हर जीवान की कदम की और आपकी आत्म को और आपकी ध्यान के परोगजिर पूरी तरसे आकर शिक करते हैं पिदाापनमेश्वर अपने हरंदब परोगज misery Radio हमारे भुख वाड़िक करते हुए इसलिए ना उूंगते हुई ना सोते हु रोजिय हमारी देखबाल करते हैं सहायता करते हैं हमारी आउशत्ता प्रबुज अपने स्वर की बंडारों को खोल कर हम तब पहुंचाते हैं सहायता बरिहात निरंदर परमिश्वर हमारे उपर रखते हैं कभी भूलते नहीं हैं त्यागते नहीं हैं छोड़ते नहीं हैं ठुकराते नहीं हैं वरन परमिश्वर हमारा ही परमिश्वर हमारा ही जिमता निरंदर आप करते हैं धनिवात करते पिता परमेश्वर ऐसे बद्गोनों के साथ में ऐसे मन के साथ प्रबुजी आप हमारे पांसे प्रबुजी और हम आपका प्राप्त करते हैं शक्रेदा करते हैं हमारे सारे प्रीजिनों को फिरस एक बार आप एक दुस्ट्री में लेकर आते हैं हमसे बाते प्रविश्य मसी के नाम में प्यार भरा जैमा सीकिन, सुपरबातम और सुबोधें कहते हुए हम सब कमन पसंद ध्यान के अंदर आध्यात में जीवन की ध्यानी खुराक में और इस नाय दिन में आप सब का स्वागत करते हैं हमारे ध्यान इत्यास की दूसरी गरांती स्वाध्याय में चल रही है और उसका पहला वच्छन से आगे बढ़ाएंगे फिर हिज क्या अडे सारे इसराल और यहुदा में कहला बेजा और प्राइम और मनशे के पास इस शासरे के साथ पतलिक बेजे कि तो यरुशलीम को यहवा के बवन में इसराल के पर मिश्वार यहवा के लिए फसल मनाने कुआ राजा और उसके हाकिमो और यरुशलीम की मनली ने समगती की थी कि फसल को दूसरे महने में मनाएं वे उसे उस समय इस कारण ना मना सकते थे क्योंकि थोड़े ही आज को ने अपने अपने को पवित्र किया था और प्रजा के लोग यरुशलीम में इकठाना हुए थे और यह बाद राजा और सारी म पर मिश्वर यहवा के लिए फसल मराने को चलिया क्योंकि वोड़ों ने इतनी बड़ी संख्या में उसको इस परकार ना मनाया था जैसे की लिखा है इसलिए हर कारे राजा और इसके हां की मौन से चिट्टी लेकर राजा गया गया के निसा सारे इसराल और यहुदा में ग करें और अपने पुर्खाओं और भायों के समान मत बनो जिनोंने अपनी पूरवजों की परमिश्वर यहुवा से विश्वास घाद किया था और उसने उनी चव्यक्त होने के कारन कर दिया जैसे कि तम स्वैयं देख रहे हो अब अपने पुरखाओं की नाई हट ना करो व यदि तुम यहवा की और फिरोगे तो जो तुम्हारा बाई और लड़के बालों को बंगवा बना के ले गए हैं वे उन पर दया करेंगे और वे इस देश में लोट सकेंगे कि तुम्हारा परमिश्व यहवा अनुकरकारी और दयालू है और यदि तुम उसकी और फिरोगे तुम से ना मोड़ेगा इस प्रकार हर कारे इप्राइम और मनशे के दिर्शम में नगर नगर होते हुए जबलून तक गय परंतुरों ने उनकी हसी की और उने टट्टों में उड़ाया तो भी अशेर मनशे और जबलून में से कुछ लोग दीन होकर यरुश्लीम को आए और यहुदा में भी परमिश्वर की ऐसी शिक्ति हुई कि वे एकमन होकर जो आग्या राजा और हाकिमों ने यह हुआ के वच्छन के अनुसार दी थी उसे मानने को तयार हुए इस प्रकार अधिक लोग यरुश्लीम में इसलिए एकटे हुए कि दूसरे महने में अप मिरी रोटी का परमने और बहुत बड़ी सबा एकटे हो गई और उने ने उटकर यरुश्लीम की वेदियो और दुख जलाने के सबस्तानों पूठा कर कि दुरुनाले में फैंक दिय तो दूसरे मेंने के चोदेवे दिन को उन्होंने फसा की पशुबले किये तब याजक और लेवी लजीत हुए और अपने को पवित्र करके होमवलियों को यहुआ के भवन में ले आए और वे अपने नियम के अनुसा अर्दात पर मिश्मर के जन मुसा की विवस्ता के ले सब अश्द्ध लोगों को फसा के पशुबले करने का अधिकार लेवियों को दिया गया कि उनको यहुआ के लिए पुवित्र करें। बहुत से लोगों ने अर्थात एप्राइम मनश्य इसकार और जब लोगों ने बहुतों ने अपने को शुद्ध नहीं किया था तो जो परमिश्वर की अर्थात अपने पूरवजों के परमिश्वर यहुआ की खोश में मन लगाये हुए हैं। चाहे वे पवित्रस्तान की विदी की अनुसा शुद्ध ना भी हो और यहुआ ने हिच किया कि अपरादना सुनकर लोगों को चंगा किया और जो इसराली यह र करते रहे और जितने लेवे यहुआ का भज़ान बुद्धिमानी के साथ करते थे उनको हिच किया ने शांति के वच्छन कहे इस प्रकार में बेलबली चड़ाका और अपने पूरवजों के परमिश्वर यहुआ के सम्मोग पापंगी कार करते रहे और उस निमत परुके सा हमें ठाफ़ सवा को एक घजार बच्चडे और सांक घजार बेड़ बक्रिया दे दी और हाकिमों ने भी सबबा को एक घजार बच्चडे और दस recur Dog बेलबच्र दी और बहुत सजी कोने अपने करक्र किया तो यहा जको और लियो समयत यहुदा की सारी सबबा और इसराह एस की सबा और इसरायल की देश में से आई हुए और योदा में रहने वाले परदेशी इन सबों में आनंद किया सो यरिशले में बड़ा आनंद हुआ क्योंकि दावत की पुद्र इसरायल के राजा सुलिमान की दिनों से ऐसे बात यरिशले में ना हुई थी अंत बेलेवी आज़कों ने खड़े होकर प्रजा को आश्रवाद दिया और उनकी सुनी गई और उनकी प्राधना उसके पवित्र धाम तक अर्थात स्वर्ग तक पहुंचे इद्यास का दूसरा गंतीस वध्याई का पहला वचिन से लेकर आकरी वचिन तक हमने पढ़कर सुना है हमारी आज़की पटन में भी हम राजा हिच की आगों धिकते हैं जिस प्रकास से वो अकल के धिन में परमिश्वर की मंदिर की मरमत कराता है और सभी लोगों को बुलाता है और परमिश्वर की भवन को जैसे करते हुए उसमे परू मनाने के लिए नकेवल यहुदा में वरन सारे इसराल में भी इस प्रकार का प्रचार करवाया था आज के मारे दिन में उसी भात कम देखते हैं राजा हिश्किया ने सारे हाकिमों और सबी की समुति को प्रात करते हुए यहुदा में और इसलाम में इस प्रकार से प्रचार करवा दिया कि हमारा परमिश्वयो हुआ भला है वो करना में है वो दयालो है उसकी करना सदा के लिए रहती है इसलिए हमारे भायों ने और हमारे पुरवजों ने जिस प्रकार का पाप किया है वैसे हम ना करते हुए उसके परिनासुरुक हम ने जो देखा है कि हमारे लड़के बाले, हमारे बेटे बेटिया और हमारे स्थरिया भी सब बंदवा में चले गए हैं उन सब को परमिश्व छुड़ाए, अपने अनगरों के लेखराए, अपने भड़कावा करोदी परमिश्व शान्त करें इसलिए हम सब मिलका फसर को मनाएंगे वैसे तो फसर को वच्च के पहले मेहने में मनाना चाहिए लेगि सब दो मिलका समगत ही किया है कि हम दूसरे मेहने मनाएंगे इसका कारण ये है कि बहुत से याज़क अपने आपको पविद्र ना किये थे वे अपने आपको शुद्र ना किये थे इसलिए याजगों को शिद्ध करने के लिए अपने आपको पविद्र करने के लिए एक मैना और मोखा दिया जाता है इसे कारण से फसक पर उपहले मेहने के जगा दूसरे मेहने पहुंच जाती है फिर भी बहुत से लेवी और बहुत से याज़ेक अपने आपको शुद्धना किये थे परमिश्वर की जिस विदी के अनुसर उस फसल को खाना चाहिए वैसे वो नहीं खा रहे थे फिर भी परमिश्वर की दया इनकी उपर होती है और इन सबों को चंगाई मिलती है कारण यहे कि राज़ हिच्ग्या ने सभी के लिए प्रातना किया और परमिश्वर ने हिच्ग्या की प्रातना को सुना है फसल को मनाते के हैं साथो दिन समात होने के समय आच चुका है उस समय सब लोगों ने फिर से समती करके इंगर नहीं किया कि अपरो को और साथ दिन मनाएंगे इस प्रकाश सब लोग मिलकर साथो दिन आगे बढ़ाते हैं और सारे साथो दिनों में फसल को मनाते हुए उसे खाने लगे हैं वचन सुने प्रेशनों काफे लंबे समय के बाद अर्थाद राज़ दावद के बाद उनके वीटा राज़ सुलिमान जो राजगदी पर आये थे उस समय जब परमिश्वर की मंदिर मनाए गए थी और मंदिर की प्रतिष्टा हुई थी उस दिन जो बड़ा उत्सो और बड़ा परो मनाए गया था वैस्सपरो और वैस्सव उत्सो इतने सालों के बाद में आज़ दिखाये पड़ता है जो राज-ज- इस सुलिमान ने किया था उसके बाद राज़ हिच्किया करते हैं इतनी सारे वर्षव में इतनी बड़ी समारों, इतनी बड़ी सभा और इतनी बड़ी उत्सो बिलकुल पूरी तरह से उत्खा हुआ था और रुकावट राजियो सिल्मान की यांसे होती है। सलिमान अन्य देवतों की अराद ना करते हुए उपास ना करते हुए उनके सामने जिदन्रबग करता था उनके लिए उन्ची स्थानों को बनाया था विदियों को बनाया था परमिश्वर इससे क्रोधित हो गयते उस समय सलिकर आज के दिन तक ऐसी उससे विलकुल ना हुई थी राजा हिचका को परमिश्वर ने इस प्रकास से चुना है और हिचका राजा परमिश्वर की विदियों के आदार पर चलते हुए इस अब्दु काम को करने के लिए अपने मन को सिद्ध करते हैं लेकिन जब संदेशा सारे इसराल में भेज़ दिया गया था बहुत से ल मिलकर यह रिश्ले में आते हैं और परू को मनाते हैं जितने लोग परू मनाने के लिए हैं और इसमें भागी हुए हैं परमिश्वर उन सबों के उपर अपनी अनुगर को लेकर आए हैं अपनी आशुष को लेकर राए हैं इचके राजा के अन्यकाओं के विश्वर के वि उतराती है, सास और धारी के साथ बिसे हम आगे बढ़ते तो रहेंगे, मनश्यों के अनगरों को प्राप्त करते रहेंगे, साथ इसास वर को परमिश्वर कभी, अद्बत अनगरों को प्राप्त करते रहेंगे, इसलिए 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 इस ज़ादों को सुनकर उसका उतर देने वाले हम स्प्रीम करते हुए हमारी दैलों करुना मई अनुक्राकारी müी पितापर मिश्वर पिरसे एगर आपके इस्टुद्यान करते हैं वर शमसा करते हैं माहिमा करते हैं वरजनों के लिए पिरसे परमेश्वर आपके कि अभ़ान के लिए परमेश्यों क्रताओद होगा फिर से एक रड़ हृद मेसवाय आपकर प्रबोजी माइमा करते हुए गुनानवाद करते हुए प्रबोजी अपने आपको देरों नमर करते हैं। तुआं को सुनकर पिताब ने दियोत्तरन के लिए फिर से बरावर फ्रकट करते हुए हमारे उधार करता हमारे प्रबीश्य मस्य के नाम से स्परादम को मांगते हैं। सुन और कबल कर पिताब। आमेन आमेन आमेन। निस्वाद के सदाव चलने हैं तो सभी का बला करने और उनकी बुदत करने जैसा बन। और सबसे बढ़कर पवितादा में चलने के लिए परमेश्वर की वच्चन और विदिया डेरतर परमेश्वर आपके मनों में रहते हुए आत्मा का विशेक आपके उपर अंडेलते रहे। आपकी चाल चलन परमेश्वर की दुरुष्टी में अनकूली थो और आपके जीवन परमेश्वर के लिए भावता हुआ एक बल्या के रुप में समर पे थो परमेश्वर आपसे प्रसुन होकर अपनी महिमों को पराप्त करें हमारे से दुहार कामना के साथ आज की दियान की पसमात करते हैं आप सुनते रहिए सुनाते रहिए आधियात में जीवन की देनी को राग कल फिर में लेंगे अपना ख्याल रखे अपनों का ख्याल रखे दुसरां का भी ख्याल रखे गड़ेस्यो